हेलो इस्टूडेंट वेलकम बेक टू माई चैनल सम्राट के में इस्टेंट बेनारा मैं कास मेरे प्यार वच्छों दूजाद तेज बोड़ी जम जीतने जारतियों देने वाले हो आपके लिए बहुत जादा इंपोटेंट है मेरे प्यार विद्धारतियों टाइन टेवल भ ठीक है सलोग भी हमने इंक्लूड किया है निवंद भी हमने इंक्लूड किया है यहां पर ठीक है और यहां पे जीवन फर्चे भी हमने कभी और लेखा कि इसमें हमने बताया है वहां पे खंडकाबे भी हमने बताया जितने खंडकाबे इंपोटेंट है ठीक है तो मेरे प्य प्रश्च करते हैं और देखते हैं और देखे पहले करता हूं कहरा कि चिंतामडी निबंध असंग्रा है कि चिंतामड जो है वह निबंद है ठीक है इसाल एकजाम में आया हुआ है ठीक है इस बार अग्ली बार लिखने के लिए आता था कि चिंतामडी किसकी निबंद संग्र है तो वहां पर लिखना पड़ता था लेकि अब्जेक्टी उस पर आएगा और बहुत इंपोर्टेंट क्यों सरे ठीक है अगर आपको मालूम है कि कलम का सिपाई की रचना किसने की देखिए लाल वर्मा जी कि है कि अमरीत राय की है कि प्रेम चंद्र जी कि नमें से कोई ने बताई तो दूसरा कि उसम बहुत ज़्यादा किसने की देखिए इसका राइटन सब्सक्राइब बहुत इंपोर्टेंट रिप्रेशन प्रसना ठीक है अगले प्रसन की तरह बढ़ेंगे और म क्या लिखने का कि हो किस विधा की रचना है कि रचना इवं में बताना है वीगम अजया ज़ो अंब इसका हो संब्सक्राइब Snow B shelves इतना प्रस्ण ना कि यहां से प्रस्ण बनना अनिवार है लिखिते बनेगा आगे तो और मैं अच्छे-चे किस्टन से लेकर आए हूं बस बने रहे वीडियो में और अगला प्रस्ण क्या है कि आकास दीप और ममता कृति दोनों पूछ लिया एक तो आकास दीप और दूसरा प्रस्ण अच्छे के आपका ममता यह किष्या है, यह दोनों कृति की है यह संकह प्रसाद जी कि यह रिखिया के चार प्रसादीवेदी कि लेकारें की ही प्रसाद दीप और दूनों पूछ नहीं कर घिर तो बहुत इम्पूर्टन पैसमर आपको जरूओ ज़रो और यहां से आप लोग को होगे कि हैं कि यहां से प्रस्ट आमने अच्छे अच्छे लिए अब देखें काल अधी है सुखली की काल अधी चीतनी भी काल अधी है ना उसको अभी जेस्ट पूरा का पूरा डिसकस करने वाले हैं और आएसा था हैने की कालव अधी से इक जान। नहीं देखा हंडेज परसंट है जो पेपर बनाने वाले होंगे बोर्ड उन्हें परसंट काल अधी से तो देना निवाल रही है सुकल योगी की कालोधी है अब बताए सुकल योगी की कालोधी कितनी है पर देखते हैं कितने बच्चे आंसर सही कर पाते हैं ये मुझे देखना है सुकल यूगी की पूछ रहा है किसकी सुकल यूगी की कालोधी कितनी होती है मेरे प्यार बच्चो आपसन नमर सी रट जाना कि 1999 से लेकर कहां तक 1938 तक की जो कारोधी माने जाती है वो सुकल यूग की कारोधी माने जाती है ठीक है चलिए मेरे प्यार बच्चर देखो अब बताओ सुकल यूग उत्तर यूग उत्तर यूग अब आगया सुकल यूग अब बताओ कि सुकल यूग की जो समय सिमा है वो कितनी माने जाती है सब्सक्राइब कर लो और इस डेट को कभी भूलना मत यहां से प्रश्न बनेगा समय सिम्हां से प्रश्न बना निमारे 1936 से लेकर 1923 तक की समय सिम्हा है उसे अमानते शुक लुक्तर्यूं की समसिम्ह ठीकर चलि मेरे प्रश्न नमर साथन है देख लो प्रश्न बताना है कि नींड में से रीटी काल आप बताओ रीटी काल की सम रहीज़ी कितने होती है द CAPst Division 849 tk 14 == 10 सारसर्स햇यों से आज तक अथारा सोतिर्यालीस से आज तक मता प्यारे बच्चो में मैं से रीती काल की कटन्य वहना जाती है ठीक है छिए तुसका और आप में के पांड नुबर एही किलीख कर लो और डेट याद रख लेना कि 1443 लेकर 1843 तक की जो अवधी माने जाती है वो रिती काल की काल अवधी माने जाती है ठीक है मेरे प्यारे वक्षो आगला बताओ कि आधुनिक काल की समय सीमा कितनी होती है तलब आधुनिक काल जो है तो आधुनिक काल की जो काल अवधी माने जात प्रश्न का राइट आज तक बताओं प्रश्न प्रश्न का राइट आज तक जो डेट चला रहा है उसे हम आधुनिक काल कहते हैं प्रश्न का राइट प्रश्न प्रश्न का राइट आज तक बताओं प्रगतिवादी की कालोदी कितनी माने जाती है प्रश्न का राइट आज तक बताओं प्रश्न का राइट अंसर बताओं प्रगतिवादी युकी कालोदी आप सने ट्रिक लागा लो ठीक है और इस टेट को कभी भूलिएगा मनें प्रगतिवादी युकी कालोदी कितनी होती है अब हमने प्रगतिवादी देखा लेकिन यह आपका प्रयूगवादी दोनों अलग लग होते हैं प्रगतिवादी प्रयूगवादी तो प्रयूगवादी युकी कालोदी बताओं कितनी होती है प्रयोग वादी यूग की मानी जाती है प्रयोग वादी यूग की मानी जाती है चलि में प्यार विच्चों खिलियर होगा आप लोगों को आगला बताइए जब यह तो मालूमना चाहिए दिवेदी यूग की कालोदी कितनी मानी जाती है दिवेदी यूग की 1850 से 1922 तक 1921 से आज तक ठीक है मेरे प्यार विच्चों आइए दिवेदी यूग की कालोदी कितनी मानी जाती है और बहुत प्रश्न है आव सान की लगा जल्दए से क्लिक कर लो कि 1921 शुनी मानी जाती है टीक है चली है आप देखिए या प्रवितियां की बारी आ गई ठीक है और देखिए ऐसा वीडियो आपने पूरे यूटूब पे नहीं देगा जिस प्रकास में आप लोगों को बता रहा हूं यहां से छूटेगा नहीं एक जामर देगा ही देगा ठीक है निवन में से रीतिकाल पुछा है कि निवन में से रीतिकाल की जो प्रवितियां हैं या विशेस्ता हैं कौन सी हैं चार अपसंदिया हैं बताना है कि रीतिकाल की प्रवितियां विशेस्ता हैं पहला है कि सिंगारस की प्रधानता दूसरा है कि काबे में कलापक्ष की प्रधानता है तीसरा है कि विकल्प A तथा विकल्प B दोनों और आप संटिय के देश प्रेयम की नए मेरो प्यारा बच्चों की की रीथी काल्ट की मुख्य प्रवित्या विशीजता है कूंसी है untilNo буд regression कि प्रजाम सी यृना मेरा फ्रीécali गोन के फेस्टतान सी होने देखते हैं कि विसस्था को मत दोनों गासिश WITH कर देखें को तो तो इसका वी राइट अंसर यह होगा विकल्प्त अ काई सब्सक्राइब अगला प्रश्न देखों और आगला प्रश्न परयोगवाद आगया कि नियुन में प्र योगवाद की प्रमुक्र विस्यष्ष्ष्ष्षष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष। और आपसे ने घोर वेक्तिक्ता आपसे भी अथार्तवादी द्रिष्टिकोड विकल्प ए तथा भी दोनों और नारी के प्रती परिवर्टी द्रिष्टिकोड आप तो आख बंद करके इसको ही मारोगे आप लोग यूँग याद कर लो परयोगवाद की जो यहाँ पे दो प क्लिक करेंगे ठीक है चलिए मेरे प्यारावत जो किलियर हो गया है और क्यूसर नमर क्या है आपका फोटी बहुत इंबोड़न परशन है आगला प्रशन देखो गये तो आप प्रगतिवादी आ गया अब बताओ की प्रगतिवादी यूग की प्रवीतियां विशे स्ताइक चलिए मेरे प्यारा बच्चो आगला प्रशन देखो आगला प्रशन चाया वाद आगे जया है कि निवने में से खायावाद की दो प्रवीतियां विशेस्ता बरशन बताईए जेशा बात की प्रवीतियां शस्ता कुन सिरंप्त करतर स Gem का Girードι 27 suggested दूनों श्रिंगार और प्रेम वेदना भी आप लोगों का च्हायवाद की विश्यस्ता होती है प्रकृति का मानुवी कराने भी मतलब आपसं इस पर ही क्लिक करोगे कि वी तता सही दोनों दिया हुआ है ठीक है चले मेरे प्यारा बच्छो वीडियो लाइक नहीं कियो तो आफी तक क कोड़ आपसं से चंद योजना में नमिन्ता और आपसंडी समाजिक और समांता बताइए नई कविता की प्रमुख विश्यस्ता कौन सी है मेरे प्यारा बच्छो बहुत प्रस्चन है और इसका राइटन सब्सक्राइब कर लेना इस टार बना लेना इस प्रस्चन बहुत ज अब यहां समयत्व पूर रचना देखो बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट जीसे रस मिमान सा के लिखक कौन है यह बहुत प्रस्चन आता है ठीक है तो रस मिमान सा के लिखक कौन है अचारे राम चंदर सुकल जी है कि गुलाव राजी है भगवास तरह उपध्या जी है कि जे प्रकास भारती जी है ठीक बताईए रस मिमान सा के लिखक कर पूछा है तो अचारे राम चंदर सुकल जी है पहला अपसंजुआ है इस प्रश्चन का राइक्ट आंसर हो जाए ठीक है चलिए मेरे प्रश्चन की तरह बढ़ेंगे प्रश्मरों नईस बताए गुलाव रायद्वारा रचित आत्मकथा कौन सी है अब गुलाव रायद्वारा आत्मकथा कौन सी रचित है आपको बताना इसमें से मेरी जीवन प्रवाद की मन की बाते हैं कि मेरी और सफलता है कि नई पाउध मेरे प्यार विक्ष्चर राइट आंसर क्या होगा सब को वालुमें कि गुलाव रायद्वारा जो अगर आत्मकथार यहां पे लिखित है तो मेरी और सफलता है ठीक है बहुत इंपोर्टेंट प्रश्ण है मतलब आपसं सी जो है इस प्रश्ण का राइट आंसर होगा मेरे प्यारा वी दर्वी इतना अच्छा नमबर आएगा आप लोगों का एक प्रश्ण छूटने वाला नहीं से वादा मेरा ठीक है आब अस कभर करते जलो इन तरश्णों को और इसी साथ आगे बढ़ेंगे में प्यारा प्रश्ण सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट प्रश्ण है कि गोदान जो है वो किस यूग का उपन्यास है और यूग का उपन एकजाम तक आप लोगों भूलना नहीं है एकजाम तक क्या आप याद कर लो तो कभी जिन्द की में ना भूलो एकजाम की तो बात ही छोड़ो ठीक है चलो प्रश्ण बीस्वा भी किलियर हो गया ना मेरे प्यारा बच्चो यह बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट रचना बहुत इंपोर्टेंट प्रश्ण है तो आप तुरूंट ट्रिक लागा होगे राम विरिक्ष बेनेपूरी जी की रचना है चिनकी राम विरिक्ष बेनेपूरी ठीक है चलिए मेरे प्यारा बच्चो पुछा वर्फ की जो गुडिया है उसके रचनाकार कौन है पदुमला फारती जी के रम्धारेशिंद्र कर जी है कि रामचान शुकल जी है वर्फ की गुडिया पूछ रहे हैं थीक है और बहुत इंपोर्टेंट आप बश्तार को आप लोगों के आने वाल हैं रोए कि ठालुवा कलब निबंद के रचनाकार पो रहे हैं बताइए गुलाब रा जी है कि अचारदर्णसुकल जी है कि सरदार पूरु सिंग है कि नमें से कोई नहीं ठीक है मेरे प्यारा विचो कॉंटी थी बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है ठीक है ठलुगा कलप के जो रचनाकार है वह गुलाव राय कोने है गुलाव राय तो पहला अपसंद जो है इस प्रशनकाराई टांसर हो जागा आंसु के रचनाकार आपके अपसंद नमडी जैसंका परसाथ जी है और यह तो आपको लोगों को मालूम ही होगा जितने बचन अगर आपसंद दी दिया है बिल्कुल उनका अंसर सही 100% सही है ठीक है चलिए यह भी प्रस्ण हो गया अगला प्रस्ण देखिए मेरे प्यारा कि अगर आधुनिकी मीरा किसे कहा जाता है माध्यव वर्मा जी को सुमेत्रा पुबारे सिंद आधुनिक मीरा किसे कह़ा जाता है तो आपके सबसे पहले नावाएगा महादेवर्मा जी का यही है महादेवर्मा को आधुनी की यूग की मीरा का जाता है यह प्रस्म बहुत जादा इंपोर्टेंट है मेरे प्यार वच्छो भूलना मत ठीक है लावादारे सिंख्धिन प्रपाइट लागाऊगे क्योंकि रट रट गए हो आप लोग इस प्रस्न को अरधनारि सवर्टेंट चलिए मेरे प्यार वच्छो टॉन्टीश वो गया ना टॉन्टीश सेवन कितना प्यारा प्रस्न है मेरी तिबद यात्रा देखो जहां सबढ़ मेरी तिबत यातरा ये कृती है बताइए राहुल संक्रिट्यान की जिसंग कपर्षाजी किये हैं जैनेंद्र जी किया किया है और यादतना इग्जाम तक पूरा ठीक है और अगला प्रशन मुर प्रशन को 28 है बताना है अब लगरं को कि उस्ते को यह कथनomme सही है उसे पहचान कर लिखना लिखना खिक है और तीन करकत गलत हो होगा ठीक है जैसे पहला है कि प्रेम चंद्र का महा कवी की रूप कि रचना मेला आचल राहुल संकृत्यान की काब बिक करीचिती है मेरे प्यारबचो इस तीन गलत होगा यह इक सही होगा आप लिगों को बताना है ठीक है तो देंके मेरे प्यारबचों सब बावु गुलाब राइक रेचना है नहीं मैला अचल राहुर संक्रियान की का पिक्रिती है यह भी नहीं मतब तीनों गलत है तो यह कई सही होगा कि मुंसी प्रिमचंदर का गोदान जो है वो परसीद उपन्या से ठीक है चलिए मेरे प्यारों चो आगला दोको आगला भी यह ही आया है पाणा की कौन सई निमलिके कत्रों में को यह उतर है उसे पैचान कर लिखना है जैसे जूटा सचके लेख रामारासर –कत्र कहला है कॉन सा कतन सही है कि उसके जो संपादक मुंसी पुर्यम चन्द्र प्रसन भी इना की ऑग्रणका हो उसने कहा ठेख विडियो कितना प्यत Uh उसने कहा था किस विदा की रचना है बताईए उपन्यास विदा की रचना है कि आपसंद से कहानी कि आलोचना है उसने कहा था किस विदा की रचना है तो आपसंद से कहानी विदा की रचना है बहुत इंपोडेंट है मेरे प्यारवाचों 30 प्रस्ण उन्हें बताया है ऐसा हो नहीं सकता है कि यहां से आप लोगों का प्रस्ण नहीं बना अगर यह 300 प्रस्ण अगर आपको याद है तो समलिए कि बहुत अच्छा स्कूर करने वाले आप 2023 बोड़ी जामें ठेके निरंतर आप बने रही अपने त बताने वा लगों जो हिंदी के आते याँ इसके बाद में आफ वो का जीवन परस्दंबंकि बताने वाला हुं इकंपूस है और यह कभिका बताने बदोंके धानुलों जो कि वहön इसनों ब्लोगों को ना सभी क्लिएंगा संस्क्रिट के प्रशन उतर आते हैं चार नुमर को भी बताने वाला हूं यह भी चीज़ें आप लोगों की क्लियर हो जाएंगे निबंद सबसे ज़्यादा अहम भूमिका निभाएगा आप लोगों की बोडिक जामें जो कि नोड नुमर के लियागा और यभी आज की क्लास में मैं आप लोगों डिसकस करने वाला हूं बताने वाला हूं हल सय सॉल पूरा का पूरा स्लूसे आप देखने वाले हो ठीक है तो वी डियो को लाइक कर दो चैनल परना दो हो सबस्क्राइब कर दो क्या है कि है भगवान तब के लिए इतना आयोजन परम पिता की इच्छा के विरुद इतना साहस पीता जी क्या भीक नहीं मिलेगी क्या कोई हिंदू भूपिरिष्ट पर नब बचा रहा जाएगा जो ब्रामर को दो मुठी अंदे सके यह असंभव है फिर दीजे पीता जी मैं काप रही हूँ इसकी चमक आखो को अंधा बना रही है यह जो आप लोगों का गज्द्यांस से इतना ज़ादा important है इसको आपको तयार करी लेना है अगर मैं आपको कह दे रहा हूँ कि यह important है तो इतना मानके चलिएक important है मैं बोल दिया तो important है इतना याद रखे इसी भरूसे पर प्रस्ट पर आप लोग इसको याद करके जाएगा चलिए अब देखिए यह आप लोगों का गद्यांस दे दिया अब इसके नीचे क्यों संपूछेगा उसी का उत्तर देना होता है जिसे पहरा प्रस्ट ने पूचा है कि उप्यूक्त गद्यांस का संदर्व लिखना है गद आप आप लोगों का की लिए और एकि दूसरा हम से प्रस्ट फूछा था कि रिखाएं की तनस्की बाख्या, तो रेखां की तनस्कłe हां किया गया यहां से, कि परम्पिता की इछ्चा के बूद ना बचा रहा जाएगा, तो यहां तक यहां तक अंडेलाइन किया गया है, तो इसके बैख्या करना है, ठीक है? और किस परकार करोगे तो लिखो गए उत्तर पे यहाँ पे रेकानकी तर्सकी वैक्ठीם टीर डालोगे और लिखो गए कि या जानना वस्यक है कि हम इस्वर की इच्छा की बिना कुछ नहीं कर सकते हैं यदि हमारे भाग़ी में मुसीवत लिखी है तो हम उसे सवर अभूसरों के संचे से नहीं टाल सकते हैं कह रहा कि अगर आपके जीवन में मुसीवत लिखा है तो आप सूने चांदी देखर अपना मुसीवत नहीं टाल सकते हो ठीक है यह कहना चाह रहे हैं वो फिर आगे लिखोगे यहाँ पे कि यदि इस्वर की इच्छा से भी पत्ती आती भी है तो हमें उसका सामना करने के लिए तैयार रहना चाहिए बिल्कुल पीता जी मंत्री तो और न रहने पर क्या हमें भीक नहीं मिलेगी मंता कहरे अपनी पीता से कि क्या अगर आप मंत्री की पत्त पर नहीं रते हो तो क्या आप हमें भीक नहीं मिलेगी जिससे हम अपना पेट भर सकेंगे इस रिस्वर से कहीं इच्छा अरे मतब करें कि इस रिस इसबी पर उससमें coi hindu na saem י Правy ऐगा ठीक है मतल सेश नहीं रहेगा जाएगा ठीक है यहां तक पूरा रहिआं की दंश क्या वने बैक्खिया करें जहां तक अंडरलाइब किया था वह वहां तक हमने बैक्ख्या कर दिए चलिए तेसरा प्रश्णम से पूछा है कि मंता द्वारा किस कारे को इस्वर के इच्छा के बिरूद बता गया है तो लोग लिखेंगे यहां पर कि चूडा मडी ने मंता के लिए रिस्वत के रूप में सेर सासे दस थाल सुना प्रात किया उसने सुना लिया था उधार ठीक है रिस्वत के तोर पे सेर सासे उनके पिता का नम था चूडा मडी ने मंता के लिए अपने पूतरी मंता के लिए उसने रिस्वत लिया था सेर सासे दस थाल सुना लिया था और अपने पिता का सही कारे मंता को परम पिता की इच्छा के बु लगा क्यूंकि मंता का यह विश्वास था कि जो कुछ भी स्रिस्टी में घटित होता है वह इस्वर की एक्षा से होता है ठीक है तो देखे यह भी आप लोगों का क्लियर हो गया तो यह पहला आप लोगों का गद्यांस था जो की कंपलीट हमने करा दिया यह गद्यांस को इन ही दुनों का आप लोगों को ज्यादा तर प्रेक्टिस करकी जानी है तो आज की वीडियो में यह दुनों का द्यान सबसे जदा इंपोर्डेंट है चलिए तो पहला तो खिलियर हो गया दूसरा देखते हैं देखें मेरे प्यारा पूरुष की संगति यह दिबूरी जो उसे निरंतर दिन पर दिन आुनती के गड़े में गिराती है और यदि अच्छी होगी तो सहरा देन वाली बाहु के समान होगी जो जो आप लोगों का गज्या से बहुत जादा इंपोडेंट है और इसको आपको किसी किमत पर आना ही चाहिए अगर पहले सही याद है त और सौवला में तीन प्रशन पूचा है, पहला की कुसंग का प्रबाब व्यक्ति के जीवन पर किस प्रकार पड़ता है, और दूसरा की कुसंग और अच्छी संगती में क्या आंतर है, और तीसरा की कुसंग का जवर सबसे भायानक क्यूं होता है, सभी प्रशनों का हल देखे सबसे पहले नोगं ये दिखेंगे एगद्यान था पूरा संधर्व heavenly लिखेंगे इस तरह बोड़ इसमों की खौपी में आप इस तरह लीखो इसी प्रकार बोर्ड एग्जाम की कॉपी में आप लिखोगे पूरे के पूरे अंक मिलेंगे देखे हिंदी सिंग खंड से लिया गया है मित्रता सिर्शक नामकपार्स उद्रित है इसके जो लेखा क्या अचारे राम चंदर सुकली है यह संदर में लिखना है ठीक है इसके ब परदीन अमनती की गड्र मिगरती जाएगी जहां तक अंडरलाइन किया में लिखेंगे बूरी संगती जो वियानेक रोग के सदरी सेमक्तव के भैयानेक रोग जैसा है बुरी संगती कि या अच्छे गुरों का विनास करने के साथ बृधि को भी नश्ट कर देती है, क्यारा कि अगर बुरी संगती है, तो आपकी जीतने अच्छे गुड़ हैं, सब भी नस्कारी हो जाएंगे, सब नश्ट हो जाएंगे, और आपकी बुद्धी को भी नश्ट कर देगा, अगर बुरी संगती आपकी इसी पर जाते हो, तो आपको आगे बढ़ने नहीं देगा, तो वही करा कि इसके पेरों में बंद जाती है, वह गती हीन हो जाती है, गती ही करने नहीं देगी आपको, उसकी बुद्धी नश्ट हो जाती है वो दिन प्रते दिन विनास के गर्थ में गिरता चला जाता है किन्तु यदि अगर अच्छी होगी अगर उसका विप्रित कराए कि अगर अच्छी संगती होगी तो क्या होगा तो क्या अच्छी संगती मिल जाए तो बुरी संगती में पड़ा विक्ति गर्थ से निकल कर सारी बुराईयों से मुखत होकर परगती के पत पर चलने लगता है क्या रहा कि अगर अच्छा मित्र मिल जाए तो जितने भी बूरी संगती आप में इफेक्ट डाला था वो सारे इफेक्ट को दूर कर देगी और आपको अच्छे संगती मिल जाएगी तो आपको निरंतर आगे बढ़ने को प्रेजित करेगी ठीक है तेरे खांकी तंसकी ब्या बिनसकारी होता है दूस्टो की संगती में पड़ा वेक्ती अपनी बुद्धी आच्राल से छिड हो जाता है अच्छे बुरे उचीत अनुचीत की समझ को खो देता है धीरे धीरे पतन के अंधकार भरे गर्त में गिरकर नश्ट हो जाता है तो कुसंग का जवर सबसे भहान देखें दूसरा पुछा इसमें कि कुसंग और अच्छी संगती में क्या अंतर है तो लिखेंगे कि कुसंग जो है पेरों में बंदी चक्की के समान किन्तु अच्छी संगती जो होती है वह सहारत देने वाली भाहुक मतलब बहां के समान होती है तो यह भी आप उतर लिख दिख रहे हना कितना सिंपल सिंपल है इसके बाद है तीसरा कि में बिल्कूल न Extra कर देगा और आपकी बुद्धी लिन से देगा इसलिये कुसंग का जो और जो होता है सबसे भायानक मना जाता है अब भायानक कहा जाता है ठीक है किलियर हो गया तो देखें मेरे प्यारा विद्धार थे महत्वपूर जो मैं आप लोगों को गद्यांस बताया है आप जाकी यह पॉर्शन केलियर हुआ अब हम लोग देखेंगे महत्वपूर पध्यांस यहां पर देखेंगे गध्यांस वाला पोर्शन किलियर न मतलब छे नंबर आप लोगों के किलियर अब महत्वपूर पध्यांस देखने वाले हैं जो प्रशन आपको बताऊंगा याद करना बिल्कुल याद करना चलिए अब पध्यांस देखते हैं देखिए मेरे प्यारवी दार्चों यह महत्वपूर पद्यांस है जो कि छे नमर के लिए आएगा और यह प्रद्यांस बहुत इंपोर्टन जो कि आपको त्यार करना क्या है कि सच्चा प्रेम वही है जिसकी त्रिप्ती आत्म बल पर हो निरभर त्याग बिना न है कि प्रस्तूत पद्यांस का संदर्व हिंदी में ब्याक्या कीजिए तथा काब्य संदर्व असपष्ट कीजिए देखिए संदर्व मतलब यह ची होता है कि संदर्व इसमें लिखना होता है और प्रसंग भी लिखना होता है और ब्याक्या भी करना है और काब्या वसंदर्म यहां को चलिए कि अच्छे से लिएंगे कि राम नरेश तिर्पाथी जी लिखे हैं स्वधेश प्रेयम सिर्षक कविता से उत्रित हैं और काप यह संग्रा की बात करें तो स्वपन से लिया गया है तो जो मैं हाइलाइट पॉइंट लिखा हूँ यह है अगर आप एक्जाम में लिख देते हो तो यह सारी इग्जामनल क् इस पद्यांस में किसकी बारे में बात किया गया है एक लाइन में बताइए तो देखे प्रसंग का मतलब यह होता है लिखेंगे प्रसंग में कि कभी ने त्याग और बलिदान को ही सच्चे देश प्रेयम के लिए अवसेक मना है मतलब कभी ने यह बता है कि त्याग अगर आप अपने देश से प्रेम करते हो, तो त्याग और बलिदान ही सच्चे देश प्रेम के लिए अवसेक मना जाता है, कभी ने यह चिक्र किया है इसमें, त्याद तो प्रसंग में हो गया, ब्याख्या, अब देखे, पूरी के पूरी यह पध्यांस वे पध्यांस कोई बार प करते हो, तो आत्मत्याग की भावना होती है, अगर सच्चा प्रेम करते हो, किसी से आप तो, आत्मत्याग मतलब कि आत्म भी देना हो, तो आप दे सकते हो, अर्थात कहना का मतलब उनका यह है, कि आत्मत्याग पर ही सच्चा प्रेम निर्भर होता है, और सच्चे प्रेम के प्राणों का संचार होता है अता सच्चे प्रेम के लिए प्राणों का बलिदान करने को भी सद्य प्रस्तुत प्राना चाहिए देश प्रेम वहा पवित्र भावना है जो निर्मल और सिमा रखीत त्याग से ही सुसोवित होती है देश प्रेम की भावना से ही मनुस्य की आत्मा विक्सित होती है और आत्मा की विकास से मनुस्य का विकास होता है अगर हम बात करें तो देश प्रेम से आत्मा का विकास और आत्मा की विकास से मनुस्यता का विकास होता है ठीक है मनुस्यता का यहां पे लिख लेगा विकास क कावेगास संदर का मतलब यह होता है कि जो आपके पूरा का पूरा पद्यांस था उस पद्यांस में भासा कौन सा प्रयोक किया गया है तो देखे इस पद्यांस में भासा आपका सरल खड़ी बोली का प्रयोक किया गया है सैली जो है वो उद्बोधन सैली का प्रयोक किया गया ठीक है तो यह आपका कवेगस संदर हुआ तो देखे यह भी प्रशने किलियर हो गया ना देखे अब आगे प्रशन हमसे क्या पूछा था देखे दूसरा प्रशन कि उपिउक्त पाध्यांस में कभी दवरा किस पर प्रकास ढला गया है तो हमनों लिखेंगी इसका उप्द्र कि उप्युक्त पद्यास में स्वदेश प्रेम चूत पत्ति के मूल भाव पर प्रकाश डाला गया है ठीक है बस इतना लिखो तो पूरे एंक मिलेंगे आपको अगला है कि आमल और बिलसित सब्दों का अर्थ बताई है तो देखे आमल और बिलसित यह सब्द हैं अमल का अर्थ होता है स्वक्ष और बिलसित का अर्थ होता है सूध होता है ठीक है चलिए और चौता प्रस्ट पूछा एक कभी द्वारा बताई गई सच्छे प्रेम की भिश्यस्ता लिखे ठीक है देखिए चौता कम लोग उत्तर लिखेंगा तो आपको देजिए यह तो प्रति आग्या में संकोच नहीं करना चाहिए अगर उसके प्रति जैसे आ प्रेम करते हो हलांकि इस प्रम्द्यास में देश के प्रेम की प्रति बात हुआ है तो देश के प्रति अगर प्रेम करते हो तो उसके प्रति जान भी देना पड़े आत्म बलिदान भी देना पड़े तो आपको दे अब जाके पूरा का पूरा संपूर यह आप लोगों का पध्यांस केलियर हो गया ठीक है मेरे प्यारविध्ये तो चलिए पहला पध्यांस तो किरियर हो गया एक पध्यांस और बताओंगा उसको देखें सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट यह पद्यास है कि सुनी सुन्दर बेन सुधारस साने सायानी है जान की जाने भली तिर्छे करी नेन देशन तिन है समुझाई कछू मुस्काई चली तुलसी तेही औसर सोहे सबे अवलोकती लोचन लाहू अली अनुराग तड़ाग में बिगसी मनो मंजूल कंजकली यह पद्यास बहुत जादा है अभी तो मॉडल पेपर में भी यह पद्यास दिया था इतना ज़्यादा इंपोर्टेंट है ठीक है आगे से लिखा हम वेरी मुस्ट इंपोर्टेंट मतलब आपको यह तयार करना पड़ेगा किसी की मत पे ठीक ह रचित कवितावली से हमारी पार्टे पुस्तक हिंदी के कावे खंड में संक्ली तो वन पत पर सिर्शक कविता से उद्री थे यह पद्यास आपनों याद कलेना मतलब बहुत ज्यादा इंपोड़ेंट संदर में क्या लिखोगे पहली बात तो गोस्वामी तुलसी दास लि पूरे के पूरे आपके नुबर में संदर में ठीक है इसके बाद प्रसंग भी लिखना होता है इसका प्रसंग लिखेंगे प्रसंग में लिखेंगे कि इन पंकितियों में ग्राम वदू के परशन का उत्तर देती हुई सीता जी अपने हाव भाव से ही राम की विश्या में स्बकुछ बद इती परसंग अभी मनें बता है कि पूरे परतम किसके बारे में बात की गया है तो जो घ्राम के की लड़किया थी वह सीदा से पूछी कि आराम बिना कुछ अपने हाव पाव से ही सब कुछ उनके विसे में बता देती हैं, इनहीं के बडिए की जिक्र है इसको देख करें है, इसको पूरा फूरा अब इसका इसका हम लोगं देखेंगे, ग्राम वदूँ ने राम की विसे में सीटा जी पूछा कि ये सावले और सुन्दर रूप वाले तुम्हारे क्या लगते हैं। ओपने लच्जा के काराने केवल संकेश सही राम के विशे में यह संजा दिया। ये मेरे पती लगते हैं। तूरशी दाजी कहते हैं कि सीता जी के संकेश को समझ कर सबी जो शक्या थी और राम के संदर एक दिखती हूई अपने नेत्रों का लाब प्राप्त करने लगी जैसे ही ग्राम वदों के पता चला कि यहां यह इनके पती हैं तो अपने द्रिश्टी वरियांकों से उनकों देखने लगी ठीक है और अपने नेत्रों का लाब प्राप्त करने लगी ठीक है और आगे लिखेंगे उसमें कि उस कर जो ग्राम की लड़किया थे उनके जो आंखों का नेत्र कमल रूप के जैसा खिल गया हो ठीक है तो यह पूरा ब्याक्या था इसमें भी कावेगा संदर्व लिखना पड़ता है तो लिखेंगे भिया कि भासा देखें वरज भासा का प्रयों किया गया है गुड़ की अगर अनुपरास अलंका रूपाक अलंका रूप्रेक्च अलंका यह तीनों अलंका इसमें प्रयोक किये गए हैं अब जाके पूरे के पूरे पद्यान से यहां पे खिलियर होगा मेरे प्यार भी दर्थियों और मैं आपसे यह वादा करता हो 100 पर यह देकि प्रस्ण सभी सब्सक्रीत का नंबर लगाने वाले हैं जो कि उतियार करना है सबसे पहले में सबसे पहले सब्सक्रीद का ख्यांस करते हैं संस्क्रीड का ⟟ द्यांस लेकि मेरे प्यारवच बहुत इंपूड़ेन पहला जो आपको बताने वाला हुँ कि मानो जीवनस्य संकरम संस्क्रीत है ठीक है थोड़ा पढ़ने में डिफकल्ट होगा लेकि कोई नहीं आपको ते लिखा हुआ मिलेगा अस्कारम पुर्वच मानो जीवन संस्क्रीत है ठीक है थोड़ा पढ़ने में डिफकल्ट लगता है अब इसका तो आप लोगों को मिलेगा अब इसका तो आप लोगों को संदरव प्रसंग अनुगाद लिखना होता है सबसे पहले बहुत इंपड़े तैयार कर लेना, ठीक है? संदर्म लिखोगे, कि प्रस्तुत गढ़्यांस हमारी पाठ पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के भारतिय संस्कृती नामक पाठ से उद्री थे मतलब जो भारतिय संस्कृति हमारी है उसके रूप का ऐसा उसका स्वरूप का ऐसा है उसका महत्तो क्या है इसके बारे में जिक्र किया गया है ठीक है अब इसका अनुबाद देखेंगे अब इसका अनुबाद देखो अनुबाद में लिखेंगे कि इसमें मानो जीवन को सवा संस्कूर्पी हैं तो इसकर आप आप लोगों का नूबाद था जो पूरा संस्कूरित का गद्यांस था उसका अनुबाद पहले आप की एननौढ्शाशा एननुपरेंद्ट्र केस प्रस्तुत गद्यांस हमारी पार्ट पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के वरानसी पार्ट से उद्री थे मतलब किस चप्टर से वरानसी चप्टर से लिया गया है प्रसंग में लिखो गए कि इस गद्यांस में हमारी इस गद्यांस में वरानसी की अतिया तो लिखेंगे अनुगाद में कि यह नगरी भारती संस्कृती और संस्कृत भासा का केंदर अस्तली है मतलब संस्कृत भाता केंदर मान सकते हैं इसको यहीं से संस्कृत भासा का प्रचार प्रशान किया गया यहीं से संस्क्रिट और सहित्य और संस्क्रिट का प्रकास सभी जगां फैला है मुगल यूराज दारा सिकों ने यहां आकर भारतिय दर्शन सास्त्रों का ध्यन किया था और वो उनके ज्याम से इतना प्रभावित हुआ था कि उसने उपनिसीदों का अनुवाद किस्व में फारसी भासा में करवाया इतना अच्छा ग्यान पराथ हुआ इतना खुस हुआ वहां की ग्यान से कि वहां पर जितने वे उपनिसीदों का अनुवाद था उस सब फारसी भासा में करवा दिया कौन दारा सीखो तो देखे यह आप लोगों का जो पध्यांस था गध्यांस वरी गध्यांस किलियर हो गया तो दो गध्यांस हमने संस्क्रिट का बता दिया दोनों तयार कर लेना ठीक है आप देखने वाले हैं संस्क्रिट के पध्यांस यह वाले गध्यांस तो कंप्लीट हो कि प्रस्तुत स्लोख हमारी पाठ पुस्तग हिंदी के संस्कृत खंड के अंतरगत भारतिय संस्कृती नामक पाठ से उद्रित है और इसमें सभी के कल्यान की कामना की गई है मतलब भारतीय संस्कृत इनामक पाड़ से लिया गया है, سंस्कृत खंड से लिया गया है. ठीकoster? और इसमें क्या किया गया है, कि सभी के कल्यान की कामना किया गया है, कि सभी का कल्यान हो. अब इसका अनुबाद देखेंगे, पुरू May Pika लेहात सर्वाय को पकुरूसा आपको याद करके जाने कि जबूरत होती है। पूरे नमबर आप लेकर आओगे यह तो पहला आप लोगों कथा चुकि आप लोगों को याद करके जाना है दूसरा जो मैं आपको बताना वालों यह है जो कि सबसे ज़्यादा इंपोडेंट है कि बंधं मरणों वापी जय वापी पराज्या उभयत्र समों वीरवीरत भाव ही वीरत भूँ बहुत इंपोडेंट है क्या करना है संदरब और हिंदी मेंनाःबाद कोहां से बिर वीरर्ण पूजिते चैप्टर से लिया गया है Sanskritaghand me और इसमें क्या बताए गया है इस सलुक में वीरता की विषयन बताए गया है जा अनुबाद में यह है कि बंदन हो या अ watershah मरण हो जीत हो या हार हो दोनों ही अवस्थाओं में वीर समान रहता है और वीर को ही वीरता कहते है बस इतने ही लाइन आपको लिखना है पांच नंबर ले जाओगे तो देख रहे हैं यह सभी फ्री के नंबर ही बताओ दो मिनट पड़ोगे सभी याद हो जाएगा तो दो में तपूर हमने यहां पर आपने देखा कि हमने पध्यांस भी बता दिया अब हम जीवन परचे देखेंगे जो कि लिखा कि इनका सबसे जादा आता है सबसे जादा हर साल आता है इसको कोई रोप नहीं सकता है तो अचारे नाम चंदर सूखला का याद कर लोगे यही आएगा यही आप लिखे हो पांच नंबर ले जाओगे जीवन पर चेहटनी डालों के लिखोगे कि पंडित राम चंदर सुखला का जो जन्व हुगा था तौद बस्ती जिल के आगवोना नाम का इमकर अखा बस्ती जड़ा था 31 1884 में हुगा था उनका जन्म चारवर्ष के अवस्था में जब वो चारवर्ष के थे तो उनके पीता के साथ राठ जीला हरीमपूर चले गए चारवर्ष के अवस्था में अपने पीता के साथ राठ एक जीला है जहां पे हरीमपूर गाव है वहाँ पे चले गए और वहीं अपना प्रारंभिक सिच्छा हुई उनका पढ़ाई वहीं से हुगा ठीक है जो सुरू का अस्तर का पढ़ाई होता है 1892 में इनके पीता की नियुक्ती मिर्जापूर सदर में कानुनग्यों के पद बेर हुई 1892 में क्या हुआ कि उनके पीता का जॉब लग गया मिर्जापूर में ठीक है और कानुनग्यों के पद पर हुआ था पीता के साथ ये मिर्जापूर गए और 1931 में उन्होंने क्या किया कि जो मिसन स्कूल होता है किंतु गड़ित में कमजूर थें तो कमजूर होने के कारण इंटर के परिशाद्य नहीं सके वो बाद में उन्होंने हिंदी सब्द सागर के लिए वैत्विक सहाय के रूप में कासी आ गए ठीक है कुछ दिनों तक नागरी प्रचारणी सभाव पत्रिका का भी संपादन के उ उसके बाद उनकी नियुकती कासी विद्याला में हिंदी के अध्याप एक रूप में हो गया ठीक है और वहीं 1937 में विभाग देश हो गये और स्वास का दौरा पढ़ने के कारमता स्वास का दौरा ठीक है और दूआ फरवरी 1941 इस भी को उनका दिवसान हो गया रचना है ब अगर आपने छुड़ा मतब दो नमबर आपको कटा तो यह था लेखा का जिवन पर्चे अच्छा रर्यम्द सूख लगा यही याद कपलो यही आ जा गया अब पूरा का पूरा नमर उठा ले जाओगे एक अधिस्ट्रा भी याद कर लेना ठीक है डाटर राजिंद परसा जन्मका जन्म होई था वो बांदा जीले के राजापूर नाम करता भकल देंग माचा जन्मक मांते हैं यह सर्यू पराणी ब्रामर थें, इनके पिता का नाम जो था ना, आत्मा राम दूबे था, याद रखेगा, इसे बलेक पेंसे लिखना है, और माता का नाम हुलसी था, उपभूकत मूल नच्छतर में जर्म होने के कारण इनके माता पिता नहीं त्याग दिया, कि उपभूकत मनें उपभूकतन पोफे नर हरिसदास इनका पाजनपोसण किया, और कासी के से सनातन नामक विद्द्यान ने इने वेदो, पुराण आदिela को ज्यान कराया। ठीक है कासी के जो सनातन नामक विद्यान थे हैं, तो विद्वान जो थे हैं, उन्होंने वेदो और पुनानों गरंतों का ज्ञान करवाया इनको, और इनका बिवा जो हुआ दिन बंदू पाठक की कन्या, दिन बंदू की एक लड़की थी, कन्या थी, जिनका नाम रतनावली पत्नी के प्रति बहुत ज्यादा अनुरगत रहते थे, पत्नी के आदेश से ही इनके मन में वैरागय उत्पन हुआ, और इनका जीवन कासी, अयद्या और चित्रकूट में आर्थिक बेतित हुआ, उनके प्रत्नी नहीं का है, कि आपको जाना चाहिए अपने उपदेश को तो देखे, यह बी प्रत्नी की तो जैसा कि आप देख पा रहे हूं कि जीवन पर्षे भी कंप्लीट आ गया अब सुलोक की बात करें देखें उच में अप लोगों को बता देता हूं और इनी स्लोकों को आप लोगों को याद करके जाना है कि विस्लोक दो नंबर के लिए आते हैं कौन सा सुलोक देखा हूं में पूस्ता है कि अपनी पाथ्य पूस्तक में कंठस दिखिया हूआ सलोक को लिखें जी प्रश्नपत्र में नौ हाएँ तो आपके प्रश्ण पत्र में बेसे जो अंसकृत के पद्यान साते हैं तो पध्यान सरोग ही तो होते हैं तो जो आपके पेपर में पध्यान साइंगे वो नहीं लिखना है, कोई अलग लिखना है, तो दो आपको बता देता हूं, दूनो याद कर लिजए एक तो बंदंम परनो वापी जयो वापी पराजया उभेतर संभ़ वीरव वीरभाव वही यह तो पहला से लोग दो लाइन का याद कर लोगे यह सर्वे बंतु शुकिनम सर्वे असंतु निराम्या सर्वे बद्राणी पसेंतु या मकजी दुख वाब अगयत है तो याद है तो काम बन जाएगा आप लोगों का ठीक है तो दो नंबर से लोग भी किलियर हो गया चले इसको भी साइड कर देते हैं सुलोत की बास संस्क्रीट का प्रस्ण उत्रवजिया संस्क्रीट के क्यूसन अंसर आता है दो दो नंबर के दो ही करना होता है एक क्यूसन करोगे तो दो नंबर दो क्यूसन करोगे तो च्यार नंबर लेकि पांच यही प्रस्ण बताऊंगा ज तो उत्तर लिखोगे इसका कि वराराशी भारतिय संस्क्रीत भासस्यत केंद्रल मस्ती तीसरा कि वीर केंपूजते यह सबसे ज़्यादा इंपोटेंट है तो आप लिखोगे वीर वीरन पूजते ठीक है तीसरा प्रश्ण याद करने आपको कि पुरुराज क आसित ताप उत् तो यही पांच प्रश्ण आपको दिलाएंगे चार नंबर यही प्रश्ण आप लोगों के एकजाम में आने वाले हैं इन ही प्रश्णों को याद कर लेना अब देखिए मेरे प्यारोचो सब कुछ हमने आप लोगों को बता दिया बस आप लोगों का निबंद बची गया ठीक है अब निबंद हम लोग देखते हैं जो कि 9 नंबर के लिए निबंद पूछा जाएगा देखिए मेरे प्यारोचो परदूसर्ण पर निबंद बताना ला हूं ठीक है और यह मैं बता भी चुका हूं आप लोगों को पहले का कि कौन से इंपोर्टेंट होगा लेकिन सबसे बड़ी समस्या है इसके वाल लिखोगे जो प्रतिदीन बढ़ती में चोटा कर देता हूं तकि दिखे आप लोगों को पूरा लाइन पढ़ता हूं आप लोगों का लेना आवाज को मेरे सुलते है रहना किलियर नहीं है तो आप लोगो उसको क्वालिटी बढ़ा देना तकि किलियर दिखे लिखोगे कि वज़ा से प्रिद्वी पर मौजूद सभी जीव जन्तुओं को विभिन प्रकार की घातक बीमारियों का समना करना पड़ रहा है। प्राकृतिक संतुलन में भी प्रदूसन के कारण दोस्त पैदा हुआ है। इसको समझाना नहीं मुझे वो तो फूद आप पड़ोगे तो समझ में आ रहा होगा आप लोगों बस नोट करना है क्योंकि आपने बहुत सिंपल तरीके से लिखा है इसलिए आपको बता रहा है कि आप लोगों नोट यह करो देखो फिर अगली एटिन डालोगे प्रदूसन लिखोगे कि मुख्य रूप से प्रदूसन के चार प्रकार है एक वायू प्रदूसन जल प्रदूसन और ध्वनी प्रदूसन तो सब्से पहला है यह इस सबसे खतर्नांक प्रदूसन का मुख्य कारण उद्योगो और वहानों से निकलने वाला धुगा है वाई उपर दुसरान के कारण वाई मंडल में कारवंडा एक साइट की मात्रा बढ़ रही है इससे प्रित्वी के उपर वाला उजोन गैस का सुरच्छा चक्रव बूरी तरीसे से प्रवाइट हो रहा है ठीक है तो आप ल यह बार नदीयों और जल में मिल जाता है जिसए उन्हें प्रदूसित कर देता है जल पर दूशर के कारण अनेक बीमारिया पैदा होती है बस इतना झी लिखना जयादा लिखने को जो दो नहीं है आप लोगों को I'm requirements 나 principle को ऐसे पदार्फ जिससे मृदा में नहीं होना चाहिए उसके मिलने पर होती है सहरी करण और अद्योगी करण बढ़ने से मृदा परदूसर बढ़ रहा है वस इतने ही पॉइंट आप लोगों के मृदा परदूसर में लिख देनी है आगला पॉइंट अगर देखोगे ता धोनी परदूसर है तगि हम लिख है कि धोनी परदूसर के किसी भी प्रकार के अनुबड़ी ओगी दोनी को कहते है इस परदूसर से मानों और जीव जन्तु को परिशानी होती है कल कर खानों का सोर यातायात काव सोर मोटर गाड़ियों का आवाज लौड स्पीकरों का करण भेदक धोनी आदी से यह परदूसर्ण होता है बस इतना ही टॉपिक आप लोगों को लिख देना है इसके बाद आगे बढ़ोगे देखो परदूसर्ण की दूस परड़ाम लिखोगे कि परदूसर्ण के क्या परड़ाम हो सकते है ठीक है देखे परदूसर्ण के कारण जो है मानों के स्वस्त जीवन को खत्रा पैदा हुआ है परदूसर्ण के कारण जो मानों खुली हवा में लंबी सांस लेने के लिए तरस रहा है और प्राकर्थिक और संतुलन पैदा हो रहा है कई तरह के जीव और प्रजातियां पर दूसरन के कारण विलुक्त होती जा रही है ठीक है इसके बाद लिखोगे सुधार के उपाए कि मतलब पर दूसरन को कैसे सुधारा जा सकता है और इसमें लिखोगे कि परदूसर कम करने के लिए हमें लोगों में जागरुता पैदा करनी चाहिए ठीक है और वनों के बिनास को रुकना होगा अधिक से अधिक पेड़ लगाने होंगे और वर्षा के जल को संचीत करके उसका पुना उपियो करना चाहिए सरकार को समय समय गिलáप अभियान चलाते होना चाहिए कि अभियान अलगज तरीकेश नीकला कि परदूसर को कम करना चाहिए ठीक है सट करवाई करना चीयए प्रती यृटी को सफ़र्टेशा परने में यह है कि हम पर दूसरान के खिलाप अपना युगदान देकर परेवर्ण को सुरक्षा करें तो देखे हमने पूरे के पूरे यहां पे सलूसन आप लोगों को बता दिया एक भी पॉइंट आप लोगों का छूटा नहीं होगा ठीक है मैं दिखा देता हूं पूरे के पचास न नेक्ट वीडियों तब तक लिए धन्यवाद